जिस वक्त इरान के राश्पती इब्राहिम राइसी के हेलिकॉप्टर की हार्ड लेंडिंग की खबर आई उस वक्त पूरे इरान में मानों तहल का मच गया था और इरान के लोग राइसी की सलामती के लिए दुआएं करने लगे थे वहीं दूसरी तरफ इरान की सेना समेट तमाम एजन्सियां राश्पती के हेलिकॉप्टर की तलाश में लग गई थी लेकिन जिस इलाके में राइसी का हेलिकॉप्टर क्रेश हुआ था वो इलाका जंगल और पहाडियों से भरा था और ऐसे दुर्गम इलाके में इरानी सेना राइसी के हेलिकॉप्टर को ढून नहीं पा रही थी लेकिन जो काम इरानी सेना नहीं कर पाई वो काम तुर्की के एक ड्रोन ने एक जटके में कर दिया और तुर्की के इस ड्रोन की बाज जैसी नजर की बदौलत ही राइसी के हेलिकॉप्टर को ढूंडा जा सका और उसके बाद ही इरान ने आधिकारिक रूप से राइसी और इरानी विदेश मंत्री और अन्य अधिकारियों की मौत की पुष्टी की आपको बता दे कि 20 मईए 2024 की सुबह तुर्की की एजेंसियों ने एक वीडियो फुटेज जारी किया था जिसमें जंगल के बीच आग लगी हुई दिख रही है और इसी आग को राइसी के हेलिकॉप्टर का संदिग्ध मल्बा बताया गया था बड़ी बात ये थी कि ये वीडियो फुटेज इसी ड्रोन के जरीए रिकॉर्ड किया गया था जिसे तुर्की ने राइसी को ढूनने के लिए भेजा था लेकिन बड़ा सवाल ये है कि इरान के घने जंगलों और पहाड़ियों के बीच राजपती इबराहिम राइसी के हेलिकॉप्टर को ढून निकालने वाला ये ड्रोन आखिर कितना ताकतवर है और इस ड्रोन की क्या क्या खासियते हैं तो आपको बता दे कि बैरेक्टर अकिनसी ड्रोन को तुर्की की डिफेंस कमपनी वैकर ने बनाया है ये ड्रोन अपने आप में ही बेहधी ताकतवर है इस ड्रोन की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये कई तरह के पेलोड्स को अपने साथ ले जा सकता है और इसके पंखों का डिजाइन भी अपने आप में अनोखा है ये ड्रोन तुर्की के कई मिलिटरी अप्लिकेशन को एक मजबूत मंच प्रदान करता है और ये तुर्की की ड्रोन टेकनोलोजी की ताकत में प्रगती का एक प्रतीक भी माना जाता है इस ड्रोन में दो टर्बो प्रॉप इंज लगा हुआ है ये ड्रोन 24 घंटे तक उड़ान भर सकता है इसकी उचाई 4.1 मीटर है ये 1500 किलोग्राम तक का पेलोड ले जा सकता है और इस ड्रोन की लंबाई 12.2 मीटर तक है ये 30,000 फीट से लेकर 40,000 फीट की उचाई पर उड़ान भर सकता है इसके अलावा इसमें High Sensitive Auto Take-Off और Sensor Fusion भी लगे हुए हैं इसमें Automatic Taxi और Parking फीचर भी है इसके अलावा इसे आर्धस्वतंत्र Pilot Mode Support System भी लगा हुआ है इसके साथ ही इसमें गड़बड़ी को सहने और तीन Radiant Sensor Fusion एप्लिकेशन भी हैं इसके अलावा इसमें विशेश प्रकार की Radiant Lithium वाली बैटरी के यूनिट्स भी लैस हैं इस ड्रोन में दो तरह का Artificial Intelligence Avionics यानी AI लगा हुआ है जो Signal Processing, Sensor Fusion और Real Time में हालातों की जानकारी द और हवा से हवा में हमला किया जा सकता है तूर्की का ये ड्रोन Electronic Support System से भी लैस है इसके अलावा इसमें Dual Satellite Communication System भी लगा हुआ है और Air-to-Air Radar, Radar को चकमा देना और Synthetic Aperture Radar को ले जा सकता है इसकता है झाल